हमने ये देखा है कि नात की महफ़िल में हम देखते हैं कि वो सबसे पहले तो सारा नज़ला जो है ना वो तो बेचारे इको साउंड के ऊपर निकल इसलिए जाता है कि हाँ बाज़ औक़ात ऐसे भी होता होगा कि हमारा अपना स्केल ही हमने गलत उठा लिया है तो अब अपनी क्या कहते हैं उसको झेप को मिटाने के लिए <laughs> फिर जब जाते हुए यार किस इको वाले को बुलाए, बेचारा वक्त तो इको वाला फंस जाता है। खैर ये तो एक जनरल बात थी। ये बताइएगा कि कितना डिले और कितना इको महफिल में होना चाहिए ताकि सांस भी आती रहे, सपोर्ट भी मिलता रहे। कुछ लोग कहते हैं बिल्कुल ड्राई होना चाहिए, कुछ कहते हैं नहीं बहुत ज़्यादा डिले होना चाहिए, या दोनों होना चाहिए, क्या होना चाहिए?
हमने अपने वालिद साहब को जो देखा, जो अकाबरीन का तरीका जिस तरह मैं सीनियर्स का कहूँगा, ये ज़्यादातर पढ़ते हैं सस्टेन पे, ये इको ज़्यादा नहीं पसंद करते। सस्टेन सिर्फ आस आपको मिल जाए, जब आप लफ्ज़ छोड़ें तो लफ्ज़ थोड़ा सा आगे तक जाए ताकि अगला मिसरा उसमें मर्ज हो जाए, बस इतना हो। फिर आपका गला भी पता लगता है, आपकी क्वालिटी क्या है गले की वो भी पता लगती है। जिस तरह आजकल जो हमारा डिले और ये पिंग पोंग कह दें या उसको बहुत ज़्यादा शार्प करके और जिसमें अल्फाज ही समझ में ना आए तो फिर फ़ायदा नहीं होता। अच्छा, हर कलाम पे भी सूट नहीं करता वो। पिंग पोंग वाली जो आजकल हमारे ख़ास तौर पर नात खां पसंद करते हैं, तो उस पर आप टेम्पो पे जब पढ़ रहे हैं तब तो सही लगेगा वो, लेकिन अगर आप मैं स्लो बहर की नात पढ़ रहा हूँ तो वो तो उस पर अच्छी भी नहीं लगेगी।
तो ये सारी चीज़ें हमें देखना चाहिए। अच्छा, हमने देखा जो जिस वक्त आपने नाम लिया सिद्दीक़ इस्माइल साहब का, आपके वालिद साहब और बेशुमार, इवन अगर हम आपको भी देखते हैं तो हम देखते हैं कि बल्कि आप तो चलो आप तो उस दौर में हैं कि जिसके अंदर सारी सहूलियत मौजूद है और आप स्टूडियो के अंदर कोई भी बंदा चले जाए तो उसके सुर भी तकरीबन सेट हो जाते हैं, अगरचे आप अच्छा पढ़ने वाले हैं, लेकिन थोड़ी बहुत कमी बेशी किसी भी नात ख्वां की तो वो उसको दुरुस्त की जा सकती है।
सही।
लेकिन उस वक्त जब जाना और सादे माइक में पढ़ना और अपना नाम बनाना कितना मुश्किल था।
हज़रत मैंने तो उनसे वालिद साहब से सुना भी और बल्कि कुछ वीडियोस वगैरह भी देखेंगे, वो आजकल जो मस्जिदों पे स्पीकर लगे होते हैं वो वाला साउंड सिस्टम होता, जिसको हम बाल्टी वाला साउंड कहते हैं, वो बाल्टियाँ रखी होती थी, एक वो एम्पलीफायर होगा, माइक होगा वो कोन टाइप का, और उस पर आपने पढ़ना है।
हाँ। हम्म।
आज के दौर में अगर मैं किसी नात खान को कहूँगा तो एक नात के बाद उसका गला बैठ जाएगा।
हम्म।
ये वो लोग हैं जिन्होंने उस पर पूरी पूरी रात पढ़ते थे, एक एक घंटे।
कभी कभी रिकॉर्डिंग में गए हमने हमारे साथ से साथ, क्या एक्सपीरियंस रहा?
जी बिल्कुल यार, रिकॉर्ड
क्योंकि इसकी वजह यह है कि देखिए दो हज़ार सात में जब आपके वालिद साहब का विसाल हो तो फिर तो उस वक्त तो जदीद दौर आ चुका था तकरीबन, लेकिन इससे पहले हमने भी देखा, अपने मुशाहिदात में ये शामिल है कि जब आप स्टूडियो में जाते थे और आखिरी शेर में भी अगर गलती हो गई तो आपको दोबारा पढ़ना है, तो ये बड़ा एक मरहला होता है।
बिल्कुल आ गया,
तो कभी आपको कोई ऐसा वाक़या याद हो कि आप स्टूडियो में गए हो, थकावट लगी हुई हो और रिकॉर्ड भी करना है, या कोई ऐसा कोई वाक़या हमारे साथ शेयर करना है?
बिल्कुल ऐसा है कि हमने नहीं बहुत सारी एल्बम्स में जाना हुआ साथ रिकॉर्डिंग्स में, और देखने के गर्ज से कभी एक मेरे ख्याल में एक या दो कोर्स एल्बम में मैंने कोर्स भी किया होगा, लेकिन वो मैंने आपसे इस तरह की प्रैक्टिस इतनी थी कि वो बिल्कुल तैयारी के साथ आते थे, वो शिफ्टें ज़ाया नहीं होती थी।
हम्म।
अब तो ऑटो ट्यून आ गया।
मज़े ही मज़े।
उस वक्त आपने जिस तरह कहा कि वो अगर अगले मिसरे में भी हुआ तो अगर पूरा रिकॉर्ड इसलिए करते थे क्योंकि उन्नीस भी हुआ तो फिर वो मैच ही नहीं होगा,
नहीं नहीं।
वो सुर ऊपर नीचे हो जाएगा उतर। अच्छा, और ये पढ़ने की क्वालिटी है कि आप जब बिस्मिल्लाह करते हो और एंड पे जाते हो सुर चेंज हो जाता, ये फोर्स चेंज होना शुरू हो जाती है।
हम्म।
आप गर्म होता है गला तो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जाता है, सुर चढ़ने की अंदेशा होता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इन लोगों पर करम भी इतना था, नंबर सेकंड प्रैक्टिस इतनी थी। जब जिस तरह वालिद साहब अगर एल्बम रिकॉर्ड करते थे तो वो एक दिन में नहीं कर लेते, वो एक महीना, डेढ़ महीना, छः महीने से पहले प्लान होता था कि कौन से कलाम पढ़ने हैं, शोअरा से भी मिलना है, उसकी तर्जें भी बनानी है, उसकी प्रैक्टिस भी करनी है। उसके बाद फिर जाकर उसका एक कच्चा रिकॉर्ड होता था।
हम्म।
एक दफ़ा उसको पहले रिकॉर्ड करते थे, फिर सुनते थे कि क्या क्या गलतियाँ, फिर उसके बाद उसका प्रॉपर रिकॉर्ड होता था।
ये बड़ी ज़बरदस्त बात बताई कि ये आज तो भाई देखें एक तो एक्सपेंसेस भी ज़्यादा हो जाते हैं कि आपके वालिद साहब की बात तो एक अलग बात है, उनको तो हमें चाहिए ही चाहिए था कि भाई रबीउल अव्वल है तो हमें तो कलाम चाहिए, तो उनको वो बनता भी है। लेकिन अभी आजकल तो स्टूडियो बिज़ी भी बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला का शुक्र है कि बहुत सारे नात ख्वां मैदान में हैं, मौजूद हैं। तो अब तो ये कच्चे और पक्के का तो सिस्टम ही मेरे ख्याल से आप आप भी नहीं कर पाते होंगे ऐसा।
नहीं, करना इसका ज़रूरी है।
अच्छा,
वजह पता है क्या है अनीस भाई, हम चार शिफ्टों के अंदर अगर हम जिस तरह नॉर्मली एक नात अगर एल्बम रिकॉर्ड कर रहा है, अगर वो कच्चा करके एक शिफ्ट में सिर्फ कच्चा रिकॉर्ड कर ले और उसको बैठ के घर सुन ले तो अगली शिफ्ट में वो पूरा पढ़ दे।
वाह वाह, ये बड़ी ज़बरदस्त बात आपने बताई। लेकिन आजकल साउंड इंजीनियर जो मेरे सुन रहे हैं ना भाई, ये देखिए खुदारा ये बड़े नात को तो फिर भी प्रैक्टिस करके दूसरी शिफ्ट में कर देंगे, ये जो बेचारे नए नात ख्वां होते हैं उनके साथ थोड़ा सा हल्का हाथ रखें और उनको थोड़ा सपोर्ट करें। सबकी बात नहीं कर रहा।
अच्छा, सपोर्ट से मुराद मैं नात खां को भी हमें चाहिए। जिस तरह आजकल मैंने देखा कुछ जिस तरह रिकॉर्डिंग स्टूडियोज़ में मैंने जाके देखा तो हमारे नात खां नए वो फुल डिले पे नात रिकॉर्ड कर देते। इस तरह नहीं होता। आप मोनो पे जिस तरह बिल्कुल सादी आवाज़ के ऊपर आप रिकॉर्ड करते हैं, आपकी खामी तो पता लगे।